हरियाणा की पुलिस जो है देर आए दुरुस्त आए, ये कार्रवाई पिछले आंदोलन में भी होनी चाहिए थी, पर ये कार्रवाई इस बार हुई है। क्या अब इस देश की सरकार जो है ढाई सौ रुपये या दो सौ रुपये किलो जो है गेहूं खरीदेगी? क्या आप और हम तीन सौ रुपये किलो का आटा खरीदने की इकोनॉमी में पहुंच गए हैं? तो ये बेतुकी मांगों के साथ ये जो आंदोलन किया जा रहा है, और इस आंदोलन के पीछे कौन लोग खड़े हैं? एक एक शब्द है मिसक्रेंट लोग, जो लोग देश के अंदर हमेशा चाहते हैं कि कुछ ना कुछ बवाल होता रहे।
किसान आंदोलन की आड़ में जिस तरीके से सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा रहा था और उसी पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए हरियाणा की पुलिस ने जारी कर दिया नोटिस, जिसमें साफ कहा गया कि जो भी उपद्रवी पहुंचाएगा सरकारी संपत्ति को नुकसान, उसके रद्द कर दिए जाएंगे पासपोर्ट और वीजा। और इसी ऐलान के बाद जो है वो आप देख सकते हैं कि आप तस्वीरों में भी नजर आ रहा है कि किस तरीके से शंभू बॉर्डर पर जो है वो भीड़ अब कम होती हुई नजर आ रही है। जो लगातार ये मांग कर रहे थे कि हम तो अपनी मांगे मनवाकर ही हटेंगे, वो किस तरीके से अपने वीजे और पासपोर्ट की बात को सुनते ही जो है वो पीछे हटने लगे हैं। वो उपद्रवी जो अभी तक सरकार की संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे थे और पुलिस के ऊपर कर रहे थे पत्थरबाजी। इस पूरे मामले पर विस्तार से बात करते हैं और समझते हैं कि आखिरकार कौन सा वो डर है जिसकी वजह से अपने आप को कट्टर किसान बताने वाले नेता और लोग जो हैं वो पुलिस के ऐलान के बाद ही पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं। शर्मा जी, पहले कहा जा रहा था जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होंगी बॉर्डर से हिलने वाले नहीं हैं, और जैसे ही पुलिस की तरफ से ऐलान कर दिया गया कि सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वाले लोगों के पासपोर्ट और वीजा रद्द कर दिए जाएंगे, तो क्या कनाडा ना जाने का डर की वजह से उपद्रवी पीछे हुए हैं?
देखिए, इस पूरे आंदोलन के हमें दो पहलू बहुत अच्छे से देखने और समझने होंगे कि एक तरफ है किसानों का आंदोलन और दूसरी तरफ जो है किसानों के भेष में आए हुए कुछ उपद्रवी जिनका एजेंडा कुछ और है, जो देश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को बिगाड़ना चाहते हैं। अब इस मुद्दे से बहुत सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं। 2014 में इस देश में जो है 30 साल के बाद एक पूर्ण बहुमत की सरकार आई और narendra modi के नेतृत्व में ये देश आगे बढ़ने लगा। तो narendra modi ने अपने 2014 के मैनिफेस्टो में देश को कुछ वादे किए थे और उन्होंने जो है इस देश के अंदर जो है पूरा का पूरा जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसको चेंज करने का भरकस प्रयास किया और वो कुछ हद तक सफल भी हुए। अच्छा, उन्होंने गवर्नेंस का एक बड़ा अच्छा मॉडल दिया। उन्होंने अपने मिनिस्टर्स को कहा कि जैसे जैसे सरकार के एक साल पूरे होते हैं आप चैनलों पर जाइए और देश की जनता को बताइए कि हमने पिछले एक साल में इतना किया, इस साल में इतना किया। तो एक उन्होंने ऑब्लिगेशन को समझा और क्या उनके मंत्रियों ने आके लोगों के साथ जो है कम्युनिकेट करना शुरू किया, उन्होंने बताया। और 2019 में narendra modi ने खुद सड़कों पर उतरकर देश की जनता को बताया कि मैंने पाँच साल के लिए आपको ये ये वादे किए थे, इतने पूरे हो गए, इतने रह गए और मैं आपसे मैंडेट इसलिए मांगने आया हूँ। तो इसको कहते हैं हंड्रेड परसेंट गवर्नेंस। इसके ऊपर देश में काम हो रहा था, भारत की स्थिति जो है बेहतर होती जा रही थी। तो ये ग्लोबल पॉलिटिकल ऑर्डर के अंदर कुछ लोगों को, कुछ देशों को भारत की उभरती हुई ताकत जो है रास नहीं आ रही थी। तो जॉर्ज सोरोस जैसे व्यक्तियों ने खुला, खुले रूप से ऐलान किया कि भारत में बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को रोकने के लिए मैं वन बिलियन डॉलर जो है निवेश करूंगा। अब आप सोचिए, ना जॉर्ज सोरोस की मौसी यहाँ से प्रधानमंत्री का चुनाव लड़ती, ना उसका भतीजा जो है यहाँ से सांसदी लड़ता, तो जॉर्ज सोरोस की यहाँ पे कौन सी खेती खराब हो रही थी जिसको वन बिलियन यूएस डॉलर जो है प्लेज करने पड़े। तो अब सीधा सीधा सवाल ये है कि जो इस तरीके से देश का माहौल खराब करने वाले लोग हैं, कहीं ना कहीं उन लोगों को इस देश के अंदर प्रायोजित किया जा रहा था, चाहे वो सो कॉल्ड दलित आंदोलन हो, चाहे वो सो कॉल्ड आपका ये शाहीन बाग वाला आंदोलन हो जो लगभग एक साल तक चला, फिर उसके बाद किसानों का आंदोलन चला। अब आप देखिए, जब तक भारत में ये आंदोलन चल रहा था तो विश्व के बड़े बड़े वो एक रिहाना जी आई हैं अभी, वो पचहत्तर करोड़ रुपए लेके जो है वहाँ चंद सिक्कों पे अंबानी जी के घर पे जो है अपना नृत्य प्रदर्शन करेंगी, वो भी किसानों की बड़ी हिमायती हो गई थी और मियाँ खलीफा तक हिमायती हो गई थी, उन लोगों को किसान का दर्द नज़र आ रहा था। पर कनाडा में एक प्रदर्शन हुआ जी, पंद्रह दिन के अंदर वहाँ का जो प्रधानमंत्री है वो अपना सरकारी आवास छोड़ के भाग गया। वो लोग पंद्रह दिन का आंदोलन अपने देश में डाइजेस्ट नहीं कर पाए, पर हमारे यहाँ एक साल तक प्रदर्शन चला, खूब हो हल्ला हुआ, देश की राजधानी को इन लोगों ने जो है चारों तरफ से रोक दिया, लाखों करोड़ का देश की राजधानी की अर्थव्यवस्था का नुकसान हुआ, देश की अर्थव्यवस्था का नुकसान हुआ, तमाम जो है इंडस्ट्रीज बंद हो गई, किसी ने उफ तक नहीं की। पर
जी, हरियाणा की पुलिस के एक्शन पर क्या कहेंगे जो नोटिस?
हरियाणा की पुलिस जो है देर आए दुरुस्त आए, ये कार्रवाई पिछले आंदोलन में भी होनी चाहिए थी, पर ये कार्रवाई इस बार हुई है और बहुत तत्परता के साथ हुई है। और आप बताइए, इस देश में लगभग पंद्रह से बीस करोड़ किसान हैं, क्या इस देश में क्या एक ही प्रदेश का किसान है? ये आप सोचिए, आज लड़ाई किस बात के लिए हो रही है? आज से एक साल पहले उस आ, उस जो है बिल के लिए लड़ाई हो रही थी, जो बिल सरकार लेके आ रही थी। लास्ट में प्रधानमंत्री को बोलना पड़ा कि शायद मैं ही आप लोगों को नहीं समझा पाया, देश के प्रधानमंत्री ने वो वापस ले लिया। अब आज जानना, देश की जनता ये जानना चाहती है कि भैया एक बात बताइए, क्या अब इस देश की सरकार जो है ढाई सौ रुपये या दो सौ रुपये किलो जो है गेहूं खरीदेगी? क्या आप और हम तीन सौ रुपये किलो का आटा खरीदने की इकोनॉमी में पहुंच गए हैं? तो ये बेतुकी मांगों के साथ ये जो आंदोलन किया जा रहा है, और इस आंदोलन के पीछे कौन लोग खड़े हैं? एक एक शब्द है मिसक्रेंट लोग, जो लोग देश के अंदर हमेशा चाहते हैं कि कुछ ना कुछ बवाल होता रहे, जैसे आम आदमी पार्टी। ये लोग पंजाब में सरकार बनाने से पहले बोलते थे कि जी तुम नहीं कर सकते, हम करके दिखाएंगे, और इन्होंने बोला कि हम जो है बाईस फसलें जो है एमएसपी पे खरीदेंगे। आज आपके चैनल के माध्यम से देश की जनता को जानकारी हो कि पंजाब की सरकार मुश्किल से दो फसलें एमएसपी पे खरीदती है। इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं ये लोग और कहते हैं कि जी अब हम सब्सिडी दे देंगे। क्यों दे दोगे भाई सब्सिडी, जब तुम आ, अभी साल भर पहले तुम एमएसपी पे खरीदने पे राजी हो गए थे, खरीद के दिखा दो, तुम देश के अंदर एक नया मॉडल दिखा दो। आज क्या हो रहा है कि बड़ा आसान है लोगों को झूठे वादे करना, ठीक है। देश का जो हमारे देश की अर्थव्यवस्था है, हमारे एक साल का बजट है 45 लाख करोड़ रुपए, और ये जो मांगे इकट्ठी की जा रही हैं, अगर इनका आप एक एस्टिमेटेड बजट बनाओगे तो 33 से 35 लाख करोड़ रुपए का बजट बनता है। भाई देश का बजट कहाँ से लाए? अभी हमारे देश की अर्थव्यवस्था मोर और लेस 6% के फिस्कल डेफिसिट में चल रही है, कहाँ से लाएंगे? Arvind kejriwal अपनी बुआ के घर से लाएंगे या भगवंत मान अपनी मासी के घर से लेके आएंगे?
तो कह रहे हैं गरीब किसानों की मांग पूरी करो।
देखिए, गरीब किसानों की मांग आप करो ना। छह महीने तक पंजाब के अंदर किसान भगवंत मान के घर बैठा हुआ था, तब भगवंत मान पीछे वाले दरवाजे से निकल के भागते थे और किसानों के ऊपर लाठी चार्ज करते थे। आज उन्होंने उन्हीं किसान को उठा के जो है delhi भेज दिया ताकि जो है Arvind kejriwal की गिरफ्तारी बचाई जा सके। जो व्यक्ति कभी कहता था कि sonia gandhi की ईडी की रेड करा लो, सीबीआई करा लो, आज जब ईडी के आठ समन आ गए, वो आदमी बेशर्मों की तरह भागता नजर आ रहा है और जो है पूरा पंजाब सरकार का पैसा, पंजाब सरकार की एनर्जी इस प्रकार के आंदोलनों पर लगा रखी है। तो देश की जनता देख रही है, चौबीस का चुनाव सर पे, देश की जनता ऐसे लोगों का जो है बढ़िया इलाज करेगी। तो इस प्रकार के जो ऑर्केस्ट्रेटेड धरने हैं वो देश के लिए जो है ये तमाशा बन गए हैं और देश के लिए बहुत खतरनाक है। कल को कपड़ा बनाने वाला खड़ा हो जाएगा, बोलेगा जी मैं तो इतना कपड़ा बनाऊंगा, सरकार जो है तीन सौ रुपये मीटर खरीदे। कल फल बेचने वाला खड़ा हो जाएगा, कल लोहा बनाने वाला खड़ा हो जाएगा। अरे भाई, सरकार का काम गवर्नेंस देना है या सरकार का काम जो है ये सब कुछ करना है? आज बड़ा आसान है, आज आज पंजाब के अंदर एक किसान जो है यूपी से धान खरीदता है और उसके ऊपर सात सौ, आठ सौ, नौ सौ रुपए का एडवांटेज लेके उसको एमएसपी पे बेचता है। क्या uttar pradesh का किसान किसान नहीं है? क्या केरला का किसान किसान नहीं है? क्या आंध्र प्रदेश का किसान किसान नहीं है? क्या इस देश के अंदर सिर्फ पंजाब का किसान किसान है? तो ये जो लिटरल, जो सही मायनों में किसान है, उनको भी समझना पड़ेगा कि आज की सरकार, आज से दस साल पहले की सरकारें क्या करती थी। आज से दस साल पहले मुश्किल से बारह तेरह सौ रुपये में धान खरीदा जाता था, आज बाईस सौ रुपये में धान खरीदा जा रहा है। क्या इस सरकार ने एमएसपी पे वृद्धि नहीं की? ये सब चीज़ होते हुए अगर आप देश के अंदर एक हुलिगनिज्म बनाना चाहते हो तो देश की जनता आपको माफ़ नहीं करेगी।